सत श्री अकाल, वणक्कम, नमस्कार। ये है क्रिकेट का कहानीकार। दो मैच बचे हैं, एक आज होगा, एक रविवार को होगा और फिर दो ही दिन में पता चल जाएगा कि इस बार के संस्करण का विजेता कौन है। आज कौन सी टीम जीतकर पहुँच रही है रविवार वाले मैच में और भिड़ रही है कलकत्ते वालों से, आइए पता करते हैं और जानते हैं कि मैच का निर्णायक होगा कौन, कहानियाँ क्या हैं इस मैच की, ये सबसे बड़ी बात है। स्वागत आपने अपना अभी तक किया नहीं, जल्दी कर लीजिए।
ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਦਾ ਛੱਲਾ ਤੇ ਵਿਰਾਟ ਕੋਹਲੀ ਦਾ
ਤੁਹਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਲੱਸੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਫਗਾਨੀਆਂ ਦੀ ਜਲੇਬੀ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ।
ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਭੰਗੜਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜੇ।
क्या Rajasthan और Hyderabad सर्वश्रेष्ठ टीम्स हैं दूसरे क्वालिफायर में आने के लिए? अब इस मैच की कहानियों की जरा बात कर लेते हैं। पहली कहानी तो ये आती है, मतलब कहानी तो कहीं नहीं, वो एक फैक्ट है, जो टीम जीती वो जाने वाली है फाइनल में। Rajasthan वाले पहला फाइनल खेले थे और जीते थे, पिछले से पिछले सीजन का फाइनल खेले थे और जीत नहीं पाए थे। Hyderabad की टीम दो अलग अलग नाम से फाइनल खेल चुकी है और जीत भी चुकी है। एक बार एक बार शेन वॉर्न के अंतर्गत उन, उनकी कप्तानी में और एक बार दविंदर सिंह वार्नर, डेविड वार्नर की कप्तानी में, अलग अलग नामों से उसकी चर्चा करूँगा। तो पहली बात यही है, तथ्य है, फैक्ट है कि दौड़ है फाइनल जाने की, हारने वाली टीम के हाथ अभी यहाँ कुछ नहीं लगेगा प्रभु। मुद्दे की बात, जब इस सीजन में इन दोनों टीम्स का पहला पिछला मुकाबला हुआ था और किस किस को नहीं याद, हाथ खड़ा करो और मुर्गे बन जाओ, वहाँ Hyderabad ने Rajasthan को एक रन से हराया था। और क्योंकि Hyderabad ने स्कोर बनाया था 201 और Rajasthan 200 ही बना पाया था। वो 19वां ओवर जो बहुत कमाल का डाला गया था कमिंस की तरफ से, है ना, जिसमें सिर्फ सात रन दिए थे। आखिरी गेंद पे दो या तीन रन चाहिए थे शायद, और दो रन चाहिए थे और एलबीडब्ल्यू कर दिया था भुवनेश्वर कुमार ने। अब याद आया, तो पिछला मैच करीबी था, रोचक था, लेकिन Hyderabad ने Rajasthan को हराया है। अगली कहानी, इस मैदान पर इस सीजन में ये दोनों टीम्स एक एक बार खेली हैं, Chennai से खेली हैं और दोनों ही हारी हैं। अब इस मैदान पे इस सीजन में दोनों ही टीम्स की जिसकी भी हुई पहली जीत होगी। अगली कहानी मैदान से ही जुड़ी हुई है और ये कहानी नहीं है, ये एक सवाल है कि पिच कौन सी होगी, क्योंकि शुरुआती कई मैचेस में हमने देखा कि Chennai में पिछले सालों की तरह स्पिन को ज़्यादा सहायता नहीं मिली, पर पिछले एक दो मैचेस में हमने ज़रूर स्पिन को मदद मिलते देखी है, क्योंकि पिचेस भी घिस जाती हैं, है ना। कुछ पिचेस पे मैच होता है, कुछ पे मैच नहीं होता तो खिलाड़ी भी खड़े होते हैं, मौसम का भी फर्क पड़ता है, गर्मी इतनी पड़ रही है कड़ाके की, तो पिच होगी कौन सी, इस पे बहुत कुछ निर्भर कर सकता है, क्योंकि अगर तो पिच में हुआ स्पिन तो फिर आर अश्विन, फिर यूजी चहल और जैम्पा भी साथ में आ जाएँगे और Rajasthan वालों का हाथ अच्छा खासा ऊपर हो जाएगा। ओस पड़ती है या नहीं, इस पर भी बहुत कुछ निर्भर करेगा। अगली कहानी टाकरा है, टकराव है, द्वंद्व है। एक तरफ ट्रेविस हेड हैं, एक तरफ बोल्ट हैं। यूसेन बोल्ट नहीं है, ट्रेंट बोल्ट हैं। इन दोनों का टाकरा क्यों है? क्योंकि इस सीजन में ट्रेविस भाई खब्बू बॉलर से, फास्ट बॉलर से चार बार और स्पिनर से एक बार, यानी खब्बू बॉलर से पाँच बार आउट हुए हैं। और आखिरी दो तो आपको भी याद है, पिछले मैच में अभी-अभी स्टार्क साहब ने क्लीन बोल्ड किया था, उससे पहले पंजाब के गबरू अर्शदीप सिंह ने क्लीन बोल्ड किया था। एक बार गोल्डन डक थी और एक बार शायद दूसरी गेंद पे आउट हुए थे। तो डक और डक, बतख और बतख ये लेकर आ रहे हैं। तो खब्बू फास्ट बॉलर यहां भी सामने हैं और वो अक्सर पहला ही ओवर डालते हैं, है ना, ट्रेंट बोल्ट साहब। तो ये टाकरा, ये द्वंद्व देखने वाला होने वाला है। अगली कहानी जिसकी मैंने भूमिका पहले आपको बताई थी, दोनों टीम्स ऑस्ट्रेलियन कप्तानों के नीचे ट्रॉफी जीत चुकी हैं। Rajasthan वाले दिवंगत स्वर्गीय शेन वॉर्न साहब के साथ पहला ही सीजन जीते थे और जब Hyderabad का नाम डेक्कन चार्जर्स था तब एडम गिलक्रिस्ट, और जब ये नया नाम पड़ा तो फिर डेविड वार्नर के साथ आप ट्रॉफीज जीते हैं। तो इस बार ऑस्ट्रेलियन कैप्टन क्या Hyderabad के लिए लकी साबित होंगे दोबारा से? Sanju Samson will say bro hold my filter coffee, अब उनको भी जीतना आता है। अगली कहानी आती है टीम के बॉलिंग अटैक को लेके। Rajasthan की टीम बिल्कुल इस बात का दम भले भर सकती है, गर्व कर सकती है कि हमारा स्पिन अटैक शानदार है। अब तो ऐश अन्ना भी फॉर्म में आ गए हैं, प्लेयर ऑफ the match लेके गए हैं। तो क्या आप इसे Rajasthan के स्पिन अटैक और Hyderabad के पेस अटैक के बीच की जंग कहेंगे, जहां आपके पास पैट कमिंस हैं, भुवनेश्वर कुमार हैं, टी नटराजन हैं। हालाँकि इधर भी ट्रेंट बोल्ट जैसे खिलाड़ी हैं, संदीप शर्मा जैसे खिलाड़ी हैं, लेकिन यहाँ का स्पिन डिपार्टमेंट और यहाँ के पेसर क्या ये मैच डिसाइड करेंगे? ये बड़ी दिलचस्प कहानी हो सकती है। और अगली कहानियां इन्हीं इंडिविजुअल खिलाड़ियों के इर्द गिर्द घूमती हैं। Rajasthan की तरफ से मुझे अगर एक खिलाड़ी चुनना पड़े जिस पे बहुत पैनी नजरें होंगी विरोधियों की और आप समर्थकों की भी, वो है रियान पराग। पिछले मैच में ठीक है वो टीम को जितवा के नहीं गए, जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन वो जिस तरह से तेज खेल रहे हैं, जिस तरह से पिछले मैच में भी उन्होंने जिम्मेदारी के साथ खेला, बड़े मैच में पहली बार वो आए हैं और not bad performance करके गए हैं। ठीक है, मैच जितवा के जाते तो उनको भी ज़्यादा हौसला मिलता, पर उनके वो सिक्स और फोर जो उन्होंने बैक टू बैक लगाए थे वो उनकी मैच्योरिटी दिखाता है। तो क्या रियान पराग आज भी बड़े मैच में अपनी टीम को फायदा करेंगे?
Let's see. उसी तरफ दूसरी तरफ अगर Hyderabad से मुझे एक बड़ा खिलाड़ी चुनना हो तो इसलिए नहीं कि वो लड़का पंजाब से है, बल्कि इसलिए क्योंकि वो अच्छी फॉर्म में है। नाम है अभिषेक शर्मा और ये इनके लिए कमाल का season रहा है। पिछले से पिछला season भी तकरीबन ऐसा ही रहा था। 2023 के season में थोड़े नरम गरम रहे थे, तब अनमोल प्रीत भी खेल रहे थे, पर ये season एक ब्रेकआउट season रहा है अभिषेक शर्मा के लिए। और अभिषेक शर्मा की कहानी मैं पहले बता चुका हूं, दोबारा से ढूंढ लीजिएगा, मैं डाल भी दूंगा काट के उसको। पर मेरे लिए अगर एक खिलाड़ी पे दांव लगाना हो Hyderabad की तरफ बल्लेबाजी में या ओवरऑल, तो वो हैं अभिषेक शर्मा, क्योंकि इस season में उन्होंने किसी भी मैच में तीस, थर्टी से ज़्यादा गेंदें खेली नहीं हैं। और अभिषेक भी और रियान पराग भी दूर ही सही, लेकिन नारंगी टोपी, ऑरेंज कैप की दौड़ में ज़रूर बने हुए हैं। ठीक है, आपको कुछ बहुत अजूबा करके दिखाना पड़ेगा रनों में, पर अगर बैटिंग पिच होती है, टीम की पहले बैटिंग आती है, तो अभिषेक शर्मा कहेंगे ब्रो मैं तैयार आज वड्डी इनिंग खेडन दे लई। अगली कहानी है छुपे रुस्तमों को लेके। कौन सा खिलाड़ी है जिस पे नजरें हैं लेकिन थोड़ी कम है, पर वो खिलाड़ी मैच विनर बन सकता है। Hyderabad की तरफ से अगर मुझे चुनना पड़े तो नीतीश कुमार रेड्डी होंगे भाई। वो मतलब ठीक है, प्लेयर टू प्लेयर कंपैरिजन हम आमतौर पे करते हैं, हूबहू हार्दिक पांड्या की कॉपी हैं, वैसे ही मीडियम पेस बॉलिंग डालते हैं, बहुत बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, तेज बैटिंग कर सकते हैं और शानदार फील्डर हैं। तो नीतीश रेड्डी वो खिलाड़ी है जो तीन नहीं तो कम से कम दो डिपार्टमेंट्स में आपका अभी नहीं तो अगली बार मैच विनर बन सकता है, आज भी बन सकता है। अगर बन जाए तो हैरान मत होइएगा। अगली कहानी Rajasthan का डार्क हॉर्स, छुपा रुस्तम। अब इतने छुपे नहीं हैं, रुस्तम वो हैं, बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, आर अश्विन। पूरा season बहुत अच्छा नहीं गया था, पहले पाँच सात मैच में शायद पाँच सात विकेट्स भी नहीं मिले थे, पर पिछले मैच में दो विकेट और शायद कितनी चार या पांच की इकॉनमी से दो विकेट लेके और प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड लेके अश्विन अन्ना ने दिखा दिया कि वो बड़े मैच के खिलाड़ी हैं। ठीक वो काम जो स्टार्क ने किया, पूरा season संघर्ष करते रहे, बड़े मैच में आके अपनी टीम को जितवाया। सेम काम आर अश्विन ने किया, लगातार दो गेंदों में दो बड़े विदेशी विकेट लेकर आपने अपनी टीम को आगे पहुंचाया। तो ये छुपे हुए उतने नहीं हैं, लेकिन पूरा season बहुत अच्छा नहीं गया, अभी अभी फॉर्म में आए हैं तो आज भी मैच विनर बन सकते हैं। उसका एक कारण और है कि हो सकता है पिच स्पिन वाली हो और साथ में सामने जितने खब्बू बल्लेबाज हैं, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, हो सकता है कि उनको पावर प्ले में ही मौका मिल जाए। और तीसरी बात यह है कि लोकल बॉय हैं भाई, Chennai की पिच को अश्विन से बेहतर कौन जानता है और इस मैच को आपसे बेहतर कौन जानता है प्रभु। क्या प्रिडिक्शन है, Kolkata से final में Rajasthan खेल रही है क्या Hyderabad खेल रही है? नीचे बताइएगा ज़रूर। और आखिरी दिन जो आखिरी वीडियो आएगा इस मैच का एनालिसिस भी मैं आपके लिए कल सुबह लेके आऊँगा और रविवार की सुबह final का प्रीव्यू भी आएगा। फिर क्रिकेट की यात्रा पे भी चलेंगे और फिर कबड्डी की यात्रा पे भी चलेंगे। फिलहाल मैं जा रहा हूँ नाश्ते में, आगे आ गया जी। चलो जी, फिर मिलते हैं। नमस्कार, जय हिंद, टाटा।